नमस्कार। लगभग सभी प्रतियोगी परीक्षाओं और स्कॉलरशिप की परीक्षाओं में अंक गणित के प्रश्न होते हैं और अंक गणित के अंतर्गत हमें कैलकुलेशन भी करना पड़ता है और कैलकुलेशन के अंतर्गत हमें गुना भी करना पड़ता है। और यदि पारंपरिक तरीके से गुना किया जाए तो इसमें काफ़ी समय लगता है। और आप जानते हैं कि प्रतियोगी परीक्षाएँ परीक्षाओं और स्कॉलरशिप की परीक्षाओं में समय का बहुत महत्व होता है। तो आज मैं आपको गुना करने की एक बिल्कुल सरल मेथड बताने जा रहा हूँ जिसमें बहुत ही कम समय लगेगा और आपके समय की बचत होगी। आ, एक उदाहरण लेते हैं, बारह गुना अट्ठारह। अब आप इसे कैसे गुना करेंगे या आप कैसे गुना करते हैं? जो पारंपरिक हमारा मेथड है, आठ दूना सोलह का छः, हाथ में रहा एक, आठ एका आठ और एक नौ, फिर एक से देंगे एक दूना दो, एक एका एक, और इनको फिर हम जोड़ देते हैं। ये हो गया छः, नौ दो ग्यारह के एक, हाथ में रहा एक, एक और एक दो। देखिए कितना समय लगा। आप थोड़ा प्रैक्टिस करेंगे तो थोड़ा सा कम समय लगेगा, लेकिन मैं जो मेथड बता रहा हूं वो देखिए, बारह गुना अट्ठारह, आठ दूना सोलह, हमने सीधे लिख दिया सोलह। अब यहां एक है, यहां भी एक है, इस एक को में एक हम बढ़ा दे रहे हैं, यानी ये दो हो गया, दो एका दो। देखिए आ गया ना वही सेम, आप देख लीजिए बिल्कुल वही आ गया। चलिए एक और उदाहरण लेते हैं, तेईस गुना सत्ताईस, सात तिहाई इक्कीस, और इस दो को में एक बढ़ा देते हैं तो तीन, तीन दूना छः। और कुछ उदाहरण लेते हैं, ये इक्यानवे गुना निन्यानवे, नौ का नौ और एक शून्य दे देते हैं, दो अंक में हमें यहाँ लिखना है। अब इस नौ में एक जोड़ देते हैं तो दस, दस नवा नब्बे, और एक लेते हैं, आ, ये ले रहे हैं चौरासी गुने छियासी, तो ये हो गया छः चौके चौबीस, और इस आठ में एक जोड़ देंगे तो नौ, नौ अठे बहत्तर। देखिए कितना आसान है ना, और अगर इसे प्रैक्टिस करेंगे तो और ये कम समय लगेगा। लेकिन क्या ये मेथड सभी संख्याओं में लागू हो सकता है? सभी में हम ये ट्रिक अपना सकते हैं? नहीं।
तो किसमें, किन संख्याओं में, थोड़ा इन संख्याओं को स्टडी कीजिए, थोड़ा सा अध्ययन कीजिए। यहाँ देखिए इकाई में दो है और आठ है, दोनों को जोड़ते हैं दस। यहाँ तीन और सात दोनों को जोड़ते हैं तो दस, और यहाँ एक और नौ इनको भी जोड़ेंगे तो दस, यहाँ छः और चार इसको भी जोड़ेंगे तो दस। अर्थात इकाई के अंकों का योग होना चाहिए दस। और दहाई में देखिए दोनों एक ही है, यहाँ भी दोनों एक है, यहाँ भी है, यहाँ भी, यानी दहाई में अंक समान होने चाहिए, तब ये मेथड या ये ट्रिक अप्लाई होगा। अब आप कहेंगे कि क्या तीन अंकों की संख्याओं में भी लागू होता है या नहीं? आइए करके देखते हैं। हम कुछ तीन अंकों वाली संख्याएँ लेंगे। चलिए एक लेते हैं हम, एक सौ दो गुना एक सौ आठ। तो पहले से हम पारंपरिक विधि से गुना करते हैं। आठ दूनी सोलह है ना, और आठ एका आठ। अब ये शून्य से करेंगे तो ये शून्य शून्य शून्य, एक से करेंगे तो दो शून्य एक, और इसे जोड़ते हैं तो ये हो गया छः एक आठ और दो दस का शून्य हाथ में रहा एक, ये एक और ये एक, ये हुआ। अब देखिए, अब इस शॉर्टकट मेथड से करते हैं, 102 गुना 108। तो ये देखिए इकाई में यहाँ दो है और आठ है, दोनों को जोड़ते हैं दस हो जाता है, तो दो अठे सोलह, इस दस में एक जोड़ देते हैं तो ग्यारह हो गया, ग्यारह दहा एक सौ दस आ गया ना भाई, देखिए सेम आ गया। अब एक और लेते हैं, एक सौ बारह और एक सौ अट्ठारह, फिर वही करेंगे, आठ दूनी सोलह और ग्यारह को में एक जोड़ेंगे तो ये बारह हो जाएगा। अब बारह गुने ग्यारह, तो बारह गुने ग्यारह कितना होता है, बारह गुने ग्यारह, तो ये बारह और फिर ये बारह, दो तीन एक, एक सौ बत्तीस हो गया ये गुना। और कुछ संख्या लेके देखते हैं, एक सौ तेईस और एक सौ सत्ताईस है ना। चलिए सातियाई इक्कीस और इस बारह में एक जोड़ेंगे तो तेरह हो जाएगा, तो तेरह को बारह से करते हैं, तेरह गुने बारह, तेरह दूनी छब्बीस और ये एक से करेंगे तो तेरह, तो ये छः पाँच एक, एक सौ छप्पन। तो आपने देखा कि जो मेथड मैंने बताया इससे कितनी आसानी से हो रहा है। अभी हो सकता है पहली बार आप करें तो थोड़ा आपको समय लगता है, लेकिन जब इसकी आपको प्रैक्टिस हो जाएगी तो ये बहुत ही कम समय लगेगा। सेकंड में ही, कुछ सेकंड में आपका ये गुना कंप्लीट हो जाएगा। आप क्या करें कि इस तरह की कुछ संख्याएँ लें और इसका प्रैक्टिस करें। जब प्रैक्टिस कर लेंगे तो आपका काम बिल्कुल आसान हो जाएगा और परीक्षाओं में आपके समय की बचत होगी। अगर आपको ये ट्रिक पसंद आया, ये वीडियो पसंद आया तो इसे अवश्य लाइक करें और यदि आपने आ, इस चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो इसे अवश्य सब्सक्राइब कर लें कि इस, क्योंकि इस तरह की वीडियो जब भी बनेगी तो आपको उसका नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। धन्यवाद।